असलाम लेकुम विल्कुम टू माई यूटिब चैनल उमीद आप सब लोग बल्कुल ठीक होंगे आज की वीडियो में हम लोग करेंगे CS625 GDB Solution for 2024 इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और से आप चैनल के लिंक है आप वीडियो की टमार्म अपडेट्स के लिए उधर अब GDB का जो हमारा टॉपिक है वह है यू आपरेशन डिरेक्टर अट अमीडियों साइज सॉफ्ट्वेर रोष के आप एक अपरेशन डिरेक्टर है मीडियों साइज सॉफ्ट्वेर रोष में यूर कंपनी जस्ट लॉंडेड अब अब प्रोजेक्ट विद ताइड डेड और जो क्लाइंट है वो टॉप क्वालिटी वर्क चाहता है इस तमाम फीचर्स के साथ निसेसरी फीचर्स के साथ होगर योर टीम इस आरड़ी बीजी विद अधर प्रोजेक्ट आपकी तीम दूसरे प्रोजेक्ट के साथ भी बीजी है और उनका मतब कॉंसर्ट यह भी है कि जो लोग है वो खुशना हो इस तरह तो मेक तिंग्स मोर मोर कंप्लिकेटेट अ फ्यू की टीम मेंबर है प्लैंट टाइम अफ नेक्स मांथ के कुछ टीम मेंबर ने नेक्स मांत का भी प्लैन दाया विच कुल इंपक्ट ताइम लाइन फॉर निव प्रोजेक्ट जिससे जो जो इनुव प्रोजेक्ट उसकी एक डेड्लाइन है वो उस फो को अफेक्ट कर सकता है इस नुव प्रोजेक्ट के question आप हमार पास do you consider bringing in temporary contractors to help with the work overload even if it means slightly increasing the project budget क्या आप temporary contractor को गी help लेख सकते हो work load को overcome करने करिए और slightly increasing project budget में भी you need to justify your answer with three or two lines आपने हमें answer दो यो तीन लाइनों में देना है और इस template को आपने follow करना है first yes temporary contractor should be utilized के temporary contractor को इस्तमाल किया जा सकता है no temporary contractor should not be utilized उनको utilize नहीं किया जा सकता है आपने इस context में आपने answer देना है अपना template में जो first है हमारे पास yes temporary contractor should be utilized bringing in temporary contractor can help distribute the workload more evenly ensuring that the project meets its tight deadlines without overwhelm the existing team के temporary contractor होता है उसको हम यूज कर सकते हैं इस ही होगा कमारे workload जो होगा वो distribute हो जाएगा और जो project की meets है उसकी deadline तक वह भी पूरी हो सकती है और जो team existing team है वो उन पर load ज्यादा नहीं आएगा इस एप्रोच इस ही होगा कंपनी की reputation भी अची होगी और जो project होगा उसको बहुत जादा benefit होगा second जो हमार बास है अगर 9 में आये तो no temporary contractor should not be utilized relying on temporary contractor could lead to inconsistencies in work quality and team dynamic especially if they are not familiar with the company's process it may be more beneficial to prioritize current project and manage resource effectively to meet client expectation without compromising the team well-being कि आप ना यूज करें temporary contractors इस ही होगा कि जो temporary character होगा वो inconsistencies को lead करेंगा world work की जो आपकी quality होगी वो काम होगी team में जो आपका इतफाक वगरा होगा वो काम होगा और especially यह भी हो सकता है कि जो new contractor होगा वो company के process से familiar नहीं होगा तो यह भी आपके बास नुकसान दे होगा और beneficial यह है कि आपके current project उनको manage करो effectively और client के expectation पे पूरे उत्रों और अपनी team पे कोई compromise ना करें तो यह था आपको solution अमीद का आपको समझागी होगी वीडियो अच्छी करें लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करें अल्ला आफिस